खबर इंडिया सेवन।
पीएनबी घोटाले का मामला अभी ठंडा भी नहीं पड़ा था कि एक दूसरा मामला सामने आया है। दरअसल टेलीकॉम कंपनी aircel के बारे में एक बड़ा खुलासा हुआ है। aircel कंपनी ने हिंदुस्तान को करोड़ों का चूना लगाया है। aircel ने भारत के पंद्रह हजार पाँच सौ करोड़ रुपए डकार कर खुद को दिवालिया घोषित कर दिया है। इसका मतलब है कि aircel कंपनी कई बैंकों का अरबों रुपया अब नहीं देगी। कंपनी ने मुंबई में नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल यानी nclt में अट्ठाईस फरवरी को खुद को दिवालिया घोषित करने के लिए आवेदन दिया था, जिसे nclt ने मंजूर कर लिया है। aircel के दिवालिया होने की खबर के बाद हिंदुस्तान के खजाने से पंद्रह हजार करोड़ रुपए पानी में डूबते नजर आ रहे हैं, क्योंकि बैंकों के पास aircel की कोई ऐसी संपत्ति नहीं है जिसे बैंक बेचकर कर्ज की भरपाई कर सके। आमतौर पर दिवालिया कंपनी की संपत्ति को बेचकर उसे कर्ज की वसूली की जाती है, लेकिन aircel कंपनी के मामले में हिंदुस्तान की सरकार और बैंक दोनों के ही हाथ खाली हैं, क्योंकि aircel के पास हिंदुस्तान में कोई अचल संपत्ति नहीं है। aircel कंपनी का कोई टावर नहीं है, उसका कोई ऑप्टिक फाइबर नेटवर्क नहीं है, कोई इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है। इस कंपनी ने नोकिया एरिक्सन जेडीटीई कंपनी को अपनी सारी सेवाएं आउटसोर्स कर रखी थी। साथ में nclt के पास कोई ऐसा उपाय दिख नहीं रहा जिससे कंपनी की संपत्ति को नीलाम कर बैंक और aircel के देनदारों का पैसा चुकाया जा सके। आपको बता दें कि aircel कंपनी भारत में पांचवें नंबर पर दूरसंचार का काम कर रही थी। तेरह सर्किल में इस कंपनी के पास टू जी स्पेक्ट्रम के लाइसेंस थे, लेकिन उस लाइसेंस की नीलामी के बावजूद कुल कर्ज और देनदारी का दसवां हिस्सा भी पूरा नहीं हो पाएगा। देश प्रदेश की बड़ी खबरों को देखने के लिए खबर इंडिया सेवन को सब्सक्राइब कीजिए और अपने मोबाइल पर सबसे पहले और फ्री में खबर देखने के लिए बेल आइकन दबाएं।